गुद इवनिंग दोस्तों मेरा नाम है केतान अगरवाल मैं एक फैनेंसिल एडवाइजर हूँ एंड मैं स्टॉक मार्केट में इंवेस्ट कर रहा हूं पिछले 5-6 सालों से अगरे मेरे अंडर्स्तेंडिंग मार्केट को जाधा अच्छी है अभी क्योंकि मुझे लोगों को हैल्प करना चें इंवेस्ट करने के क्योंकि काफी लोग घंबराते हैं इंवेस्ट करने नहीं इंवेस्ट करने से पिकיח falar harvest कॉक ही कॉपी कंमिकेटेंक्ट मेचा च्छी आसका नहीं होता है अपको फालोग लगजा आती है अगर यहाँ यह ब्धी वज्यूरह के कहते हैं इंवेस्ट के लिवानव भुता सो चेजडियम Youtube Sealeward पैसे डुबा चुके होते हैं stock market में या तो उन्होंने अपने रिलेटी या किसी दोस्त को देखा होता है market में पैसे खोते हैं तो इसे क्या होता है अगर जो भी पैसे कमाते हैं अपने savings करते हैं उसे part of the saving कहां invest करते हैं 50 की वज़से बट क्या होता है वो अपने fix deposit में सिफ साथ परसंट साथ साथ परसंट ही कमा सकते हैं बट अगर वो stock market में इंवेस्ट कर वो पैसा को तो 15-20% 25% CAGR के हिजाब से वो कमा सकते हैं 4-5 सालों में याद रखें stock market में हमें लंबा इंवेस्ट करना चाहिए चोटा investment सब के लिए नहीं होता है तो अगर आप compound करेंगे 5 साल के लिए fix deposit or stock market को आपको जो difference मिलेगा वो जादा मिल जाएगा दुनों compare करेंगे तो अगर आप एक लाग रुपए इंवेस्ट करते हैं इस पर्टिक्लर वीडियो में मैं क्या करने वाला हूँ एक stock को analyze करने वाला हूँ ठीक है और उस analysis के basis मैं मैं analyze करेंगा क्यों से buy करना चाहिए sell करना चाहिए ठीक है मैं अपने reason दोंगा क्यों buy करना चाहिए sell करना चाहिए बट याद रखें वो मेरा personal opinion है मैं आपको buy करने या sell करने के लिए नहीं कह रहा हूँ आपको अगर कि कोई stock ले नहीं आगए या तो मैं जो stock के बारे मैं बात कर रहा हूँ अगर आपको वह stock खरीदने का मन करता है तो प्लिस लेकिन अपनी खुद की अप research करें उसे खरीदने उसे खरीदने से पहले या बेचने से पहले मेरे बुले वे मेरे की वे analysis की उपर से अपना जाए या तो अपने financial advisor से consult करें तो इसी तरह हर हफते मैं video बनाने वाला हूँ और हर हफते मैं एक stock के साथ आऊंगा मैं analyze करें उस particular stock को तो प्लिस मेरे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबा दें ताकि आपको कोई भी important वीडियो आपसे मिस ना हो जाए तो हम start करते हैं अपनी analysis से मैं यहापे fundamental analysis करने वाला हूँ टेक्निकल analysis मैं दूसरे वीडियो में करूँगा तो start करते हैं fundamental analysis से तो analysis start करने से पहले मैं आपको तीन चीज़ बोलना चाहूंगा पहला कि आप important notes है जो disclaimer यह पढ़ ले इससे पढ़ने के बाद दूसरी पॉइंट यह है कि इस particular video मैं मैं से fundamental analysis कर रहा हूँ पर टेक्निकल analysis की दूसरी वीडियो रहेगी जिसमें की मैं features and options भी cover करूंगा और टेक्निकल analysis is normally short term के लिए यूज किया जाता है इस वीडियो में long term के लिए हम सोचेंगे कि long term क्यों लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए जिससी पॉइंट किया है कि यह particular video मैं हिंदी में बनाई है इसकी same video इंग्जो की English में है मैंना already upload कर चुका है जिसका की link आपको नीचे description में मिल तो डियाचेफल डियाचेफल की long term analysis है डियाचेफल क्या करती दियाचेफल एक housing finance company है जोकि house loan देती है ठीक है यह काफिव पराणी company है तो स्टार्ट करेंगे हम सबसे पहली चीज़ यह देखेंगे कि industry analysis करें housing finance company के कैसी कैसा काम कर रहा है इस वक्त है तो हम देख सकते कि housing finance company industry बुद स्टेजी से आगे बढ़ रहा है क्यों आगे बढ़ रहा है बिकास जो house को डिक्टी डिमांड होता है गर को डिमांड होता है वह बहुत जादा है हमारी economy में और वह बढ़ता जारा है क्यों बढ़ता जार है मोलोन में लिया जाता है घर आवक कहनी स्ट कर रहे हैं प्लैट करीद रहा है तो लोग आज को लोट में में लेते मौंटमें लेंडिंग आप देख सकते हैं तो इस वीपर अगिए क्यों कि लोग लोनी जादा ले रहे हैं और दिवांड कर जामर्ट से हर साफ वह नियु और अगर आप देखेंगे इंडिया में तरिवन फाइब मिलियन और घरों की रिक्वार्मेंट होती है हर साल जिसमें से कि 90 परसंट जो रिक्वार्मेंट आती है वह एफड़ेबल हाउजिंग सेग्मेंट साथी है सस्तो घरों साती है जो कि थीज लाग 40 लग 50 लाख में आज वैसे घरों की डिमांड जादा होती है हमारी एकोनॉमी में डिमांड सप्लाई के बिच में गया भी काफी है तैन परसंन जो है सप्लाई कम है डिमांड से तीसरी पॉंट यह हैं यहां पर कि जो स्मार्ट सिटिज आने वरी है इंडिया में यह समार्ट सिटी उससे क्या होगा दिखरों ज्रों और बढ़ जाएगी यह लोग फोर्पे खाव जबहे से बड़े में मूफ करेंगे हैंतम वहां अपर कि बढ़े होवें ज्मान ऊको ने घर करेंगे वहां की हमारी आइक लोग तो बिच्चे रहते हैं इससे क्या हो रहा है घरों की लिए तो डिया चैनल है जो ऐसे कस्टम को टारगेट करता है जो कि लोए नीडिल इंकम है और मीडिल इंकम ग्रोप वन भी अच्काइब में खरीते हैं ठीक है तो और 90 पर्सेंट डिमांड इसकी इन घरों की है है हमारी एकोनॉमी में दूसरी पॉर्ण यह है कि अपने बिल्स एक्सपेंड कर दिया है दूसरे से डूसरे एरिया में लोन वह भी कॉमेर्सिल प्रॉबर्टी लोन भी देते हैं फिर स्मॉल एंड मेडिया में इंटर्पाइज लोन भी देने लग गए और उनकी जो प्रेज आप देखेंगे चलिक्दूं लोन होते नुकि अबहुत अच्छा है उनकी जो इंडिस्ट्री एक्सपरियेंस ऐसे वह बहुत अच्छा ऐस्परियेंस उनोंने उनके मैरेंजमेंट बहुत अच्छी है और प्लस इनकी वाटीकल में हाउजिंग लोन नोन हौसलिंक दूनों puisब बीजिस में से कन अच्छा फोकस कर सकते हैं कमपनिय पिण के अच्छा सिरन्थ है और हो सकता है नुक्लियर फैमिली बार्टी हमारी एकोनॉमी में तो यह और अपरचिनेटी क्रियेट करेगी डियाचे फिल को ग्रो करने के लिए क्यों क्यों कि डिमांड बढ़ता चला जाएगा इस यहां पर मैंने कवर क्या है बेसिक अनलेशिस इंडस्ट्री की ऑडियाचे फिल की अगला हम करने जा रहे हैं जो की है फैनेल्स अनलेशिस ऑफ यह त्यक्वाग अप्राइम कंपनी के फैनेल्स को स्टड़ी करेंगे करते हि हम भी जाहें नोग पिट्यू के डाता Champions Game जाहिए नोच जोह आपंट्र मेंक मुझेब आधि च्ट्छ करते हैं मैं यहां पर भी ऐस पी श्कंपिन नहीं प मैंस बेगानिया नोलिके में यहें जो vibration लिए आप देख सकते हैं लाइबरिटी साइट मैंने तीन आइटम लिए है एक पॉन आइटम लिए है और नीचे में आप चाहे तो वीडियो रोके मेरी कमेंट्स पढ़ सकते हैं मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं तब यहां पर देख सकते हैं 2013 से 2017 के बेच डियाचेफ इसका मतलब क्या होता है के लाइट करोस्का सेयर गवटल था उन्होंने फिर सेल फिर से श्पर से कैपिकल 45 मार्केट Community होग फिर और ररेज़ दो नंती बैसते है यह हम्लडिक प्रर्जाइब हुआ है तो उसे अच्छा कंसडार नहीं किया जाता है। चलते कि अच्छा चारीक कि लिप्न हाइव कर पारेंच याघ के अपहुट कंवां नहीं कि आ एक श्टेंड करने रहा तो इसलिए वह बहुत कशलों वह इस इसमें त्रसौंट आको पते क्या होता है श्क करने के वजह से के मतलब होता थे जितना कमार रहे द्सक्ना पर्शेंटेज कमारेते द्सक्राइस जादा मेकलत अपते परेंके ₹ नहीं हुई है उसे क्या से पता चलता है कि उन्होंने अपने नए फाइंड को बूट एफिसेंटले यूटिलाइस किया है ठीका नेक्स्ट है टूटल डिजव कंपनी के तूटल डिजव अब देख सकते हैं 213 में 3108 क्रोस था जो की बढ़के हो गया 7682 क्रोस तो यह बूट अच्छा साइंगे को पर काफ ज्यादा रिजर्व है तो रिजर्व क्या होता है कि वंपने पास कुछ पूट प्रॉफिट रखती है कुछ ता कि कुछ अंसर्टन इवेंट आजय कुछ सर्ट कर सके कंपनी पास काफी फंड है अब लाद पास सालों में देखें अगर देख तरह चबीस चबीस पांसो चॉइसर्ट करोर था दोहात एरा में जो कि हो गया 66 753 क्रोज ठीक है 2017 में बट यहां पर पूरा नहीं नॉमली अगर कुछ दूसरी कंपनी लोन लेती है वो बढ़ता जाता है तो वह बैट साइं होता है कंपनी के लिए क्यों कंपनी के पास काफी लोन है जिसे की काफी फिस्ट कॉस्ट बढ़ जाएगा कंपनी की बट एंबी एपसी के लिए वह फॉर्मॉला अप्लाई नहीं होता है क्यों क्योंकि इनकी बिसने स्ट्राटेजी वह होती है वह क्या करता है यह जो लोन होता है दूसरे फालेंसे इंस्ट्विशन से लेते अगे बिली इंवेस्टर बॉर्वर को जो दिया हुँआ है तो लग को बनाद बोलॉएंस पड़ा है वैसे वैसे लॉन टर्म एडवांस इव इंक्रीज वा है तो यहां क्या होता कर लांग टौंग अडवांसे इंक्रीज होगे तो कंपनी और ज्यादा इंट्रेस्ट के मे तो उनका प्रॉफिट भी वैसे ही बड़ा होगा ठीक है तो यह था बैलंसीट का अगला मैं स्टडी करने चाहरा हूं पॉर्टर रिजल्स ठीक है यह है क्वाटर रिजल्ट डियाच फेल का यहां पर आप देखेंगे कि मैंने सेप्टेंबर 2016 से फिगर लेना स्टार्ट किया है जो कि सब अभी वह है सब्टेंबर 2017 तक का तो और यहां पर मैंने चार आइटम लिया है क्वाटर रिजल्स में इंकम फ्रम उप्रेशन एबिटा नेट पॉपिट पॉपिट पॉपिटर टेक्स माजे ठीक है और यहां नीचे मेरी कमेंड्स है तो यहां पर मैं कंपेर कर कि क्वाटर बंस हैं यह है जून 2017 यह सब्टेंबर 2017 और इसको में कंपेर करूंगा लास्ट यह सब्टेंबर 2016 से भी ठीक है तो हम यह देखते हैं कि इंकम पर मौपरेशन कैसे ग्रोव हुआ है इंकम फॉर्प्रेशन क्या होता है उनका जो वह बिसिकली इंट्रेस्ट कमात से हैं अपने लोन बॉर्वर से ठीक है तो हम यहां पर देख सकते अगर हम कंपेर करेंगे जून टूरां 17 से क्यों और यह क्यों तो तो 8.45% का ग्रोथ हुआ है यहां तो अगर हम मैंने यहां पर कमेंट में लिखा है नीचे अगर हम देखेंगे यहां पर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं 20.46% का यहां पर मैंने कमेंट में लिखा है यहां और यहां पर देखेंगे तो अगर इसका कंपेर करें तो जादा होता है क्योंकि इनकी जो कोस्ट होती है NPS की वह मेजर पस्ट होता है और इसके बाद इता खगें इसका मतलब क्या होता आइब अर्निन भीफों इन्ट्रेस्ट टैक्स टेप्रेशन आशिस इस तो यहां पर इंट्रेस्ट का जो मेजर कॉस्ट है और डिदक्ट नहीं हुआ है इसलिए बिटा नंबर इनका बढ़ा होता है याप में भी ठीक अच्छी ग्रोथ है लेकिन यहाँ पर थोड़ी और एफिसेंसी बढ़ा सकते हैं उन्हें बढ़ाया है एक्चुल मैं के से देखेंगे आप क्योंकि इंकम फर्म ज्यादा बढ़ा है लेकिन उनका कॉस्ट जो परसेंटेज है वो कम बढ़ाया है आज अगला देखेंगे तो net profit टीक है net profit अगर देखेंगे तुठां 16 से तो 12% ग्रोथ हुआ है तो लास्त पारी प्लॉप 19 से एक चीज नूटिस करने वाली चीज है है income from operations जो है 8.45% ग्रोफ हुआ है लास्ट क्वार्टर से जबकि नेट पॉफिट ग्रोफ हुआ है 12 परसंट ठीक है वैसे ही अगर देखेंगे पिछले साल से है इंकम कम उप्रेशन ग्रोफ है 20 परसंट लेकिन प्रॉफिट ग्रोफ है 26 परसंट तो यह बहुत ही अच्छी साइंग है क्यों कि कंपनी की एफिसेंसी काफी बढ़ गई है उन्होंने तो यहां पर एनालिसिस के साब से उनकी जो कॉस्ट्व कैपिटल वह एक्च्वर परसंट तो इसले सालों के कंपरीशन में इंप्रॉफ्मेंट यहां पर बड़ा नंबर जो देख रहे हैं वह इसलिए देख रहे है क्योंकि उनकी परने स्टेट्मेंट में एक एक्सेप्च्ट्नल इटम गई पॉफिट अनॉसे कांट में यहां पर एक बड़ा नंबर ते कि अनलेसिस हमें यह पता चलता है कि जो उनकी ग्रोफ परसंटेज लास्ट पोर्टर से इंप्रॉफ्मेंट हुआ है जादा कंपर टू पास्ट चिक है और अकर यह चीज़ कंटीनू होता है तो हम अच्छा ग्रोफ देख सकते हैं डियाचेवल के सेयर में आने होले एक दो सालों में तो नेक्स्ता मत भी स्टैटी करने जा रहे हैं पॉफित अलोसटेटमेंट टीक है जो कि पिछले पास सालों के स्टार्टिंग फंटर इंग्रों तर्टीन से मार्म टूदान चाहिए मैंने यहां पर तीन फिगर कावर किया है income from operation profit after tax and EPS अब नीचे मेरी comments है तो starting from income from operation यहाँ पर देख सकते हैं 2013 से 2017 तक काफिए अच्छी ग्रोफ ही 113 परस्ट ग्रोफ हो गई पिछले पांस सालों में और पिछले साल की के निचेंगे लिए पर लिए लिए कि मने आप लिखाया वैन इस कंपेर्ट विदिन था इंडस्टी देन ग्रोफ परसंटेज फ्रम लास्टीयर इस लिटल बिलो दे इंडस्टी अवरेज अगर हम फिगाश को कंपेर करेंगे तुर्ण 16 को तुर्ण 17 जो 21 परसंट की ग्रोफ है वो अच्छी है लेकिन इंडस्ट्री अवरेज से बिलो है वो नमबर ठीक है अगर हम लास्ट पांस साल से कंपेर करेंगे बट वन दे ग्रोफ परसंटेज और लास्ट फाइविर इस इस असपर दे इंडस्ट्री स्टैं सब्सक्राइब करेंगे मास तक का तो वह इंडस्ट्री से बिलो है यानि कि यहां पर द्याहन में रखने वाली बात है अगला है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहां पर अगर आप देखेंगे अगें पेस है तो टुठान थर्टीन का पूर फिफ्टीवन क्रोज है और टुठान सेवेंटीन का में यह फिगर लेंगे यहां पर एकस्टनल आइटम है गाटाग है 927 करेक्ट फिगर होगा लेने करने के लिए तो यहां पे जो ग्रोथ हुए है प्रॉफिट में लाज्ट पिछले पास सालों हो 105 105 परसेंट और पिछले साल के कंपर इजन में है 27 परसेंट ठीक है वर्ट अगें रिया चेपल प्रॉफिट ग्रूफिट इसान परसेंट पर्सेंट यह इंडस्ट्री इंप्रॉफ्मेंट देखा है अब तक लेकिन वह सब इसके नीचे थी इंडस्ट्री आवरेज के नीचे थी ठीक है यह एप्यस एप्यस कंपनी का अच्छा ग्रोव कर रहा है लेकिन यहां पर थोड़े आप नीची डाउन फॉल देख सकते क्यों क्यों कंपनी ना फ्रेस इक्विटी से रेस किया था ठीक है उपके वाज़े से हमारी एप्यस वापस तर नीचे आ गई है और कुछ सालों हो वो जब नए एक्विटी जो रेस किया था उसे जो पॉफिट होगा उनके वह इंवेट फ्रेस इंवेस्टमेंट में तो वापस एप्यस अच्छे से ग्र प्रोग करने लगेगा ठीक है तो अगला हम स्टाड़ी करने जा रहे हैं वह रेसी रेसियोष में हम चांच स्टाड़ी कर रहे हैं इबीटा मार्जिन प्रॉफिट अपर टैक्स मार्जिन रिटर्न एसे डिटर्न और एक्विटी ठीक है तो यह पिछले 5 सालों की फिगर है यहां धुलिट ओप करेंगे इंडश्ट्री के साथ ईंडस्ट्री में मैं पांच और नगskांच कंपनी ऐसे हैं घरермडेस के फिन होंस्य कांट कथ में आप देखेंगा कंपनी के तो इबीटा मार्जी मैंने बज़ेसे पता है कि वह जादा होती है क्यों कि उनकी जो मेजर कॉस्ट होती है वह इसके बाइबीटा मार्जी पीटा के बाद आती है जो की इंट्रेस्ट होता है पॉफिट नेक्स्ट पॉफिट आफटर टेक्स पॉफिट आफटर टेक्स देखेंगे तो वह राउंड 10% के आसपस हमेशा रहा है दिया चेफल का विचल चार साल होना ठीक अब अगर कंपेर करेंगा उसको इंडस्टी के साथ तो इंडियाच जब की पॉफिट आफटर टे पीछे हैं क्योंकि उनकी पॉफिट जादा है वह लोगों नहीं यहां पर इंप्रूइम्ट देखा है वाटर टू के रिजल्क में तो वह हमें ध्यान रखना है और आने वोने टाइम में यह देखना है कि दोर इंप्रूइम्ट कंपनी करता है कि अगर कंटीनियू करता है तो ग्रोध बूत अच्छा देख सकते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी में यह अब रिटन ऑन एसट परसेंटेज रिटन अगर देखेंगे तो इंडस्ट्री के हिसाब से सही है और यहां पर हमने अच्छी ग्रोध भी देखी है कि लास्ट लास्ट येर के कंपरिजन रिटन इक्वीटि अगें एक असपर इंडस्ट्री अब कंसरेडर कर सकते हैं थोड़ी बिलोइंडस्ट्री है यहां पर भी फूड़ी इंप्रूब्मेंट आ सकती है अगर हमारी प्रोफिट कंपनी के बढ़ेगी प्रोफिट कैसे बढ़ेगे कर कॉस्ट ऑफ केपितल जो कम तो चाहिए कि प्राइस तो बॉक वेल्यु रिस यह है प्राइस जरन इंग रेस लिए तो डीच फिल की जो प्राइस विख वेयलु वेयलु प्राइस को है तू-पॉर एट थाइम अग्णि इंडस्ट्री आवरेज फाइफ तंस तो डीच ने पर फैलएट ओर तो फॉर्टी 6 x 2.48 आपको मिल जाएगा 611.55 ठीक है जो कि करेंट मार्केट प्राइस है बट यहां पर देखने होने यह बात है कि जो प्राइस टू बॉक वैल्यू रेसियो है वो इंडस्ट्री से बिलो है डिया चेफल की साथ बाक्यों कंपनी के असपास है तो डिया चेफल 2.48 है तो क्य करेंगे कंपरिजन में बट वो ग्रियाप जो था हम हमें कम होता हम नजर आ रहा है वाटर टू के रिजल्ट से तो अगर यह कंटीन्यू होता है तो हम expect कर सकते हैं कि सायद यह इंडस्टी के ताद कैच अप कर लें इंडस्टी के बराबर चल सके है अगर वैसा हो पाता है तो हम कुछ इस स्टेप की प्राइस रेंज एक्सपेक कर सकते हैं तो इंडस्ट्री आवरेज मुल्टिप्लाइ करेंगे आप 246 जो की बॉक वैल्यू है तो ऐसी प्राइज आनी पॉसिबल है जिकाँ है ज्यूद्न पॉसिबल एक दो साल मां गुफ दाई कांपनी में इंप्रूब्मेट आती है तो इक है और अगारै प्राइस एलिक बाइच है नेमानी प्राइस दी अारिख आने से एफट्री आवरेज एट तो फिरिए ग्नली परिलियू इंडस्ट्री आवरेज तो कंपनी के EPS around 30.64 अगर चीज़े बदलती है या कॉस्टो कैपिल कम हो कम हो कम जो कम हुआ है वो अगर मेंटेन रहता है तो और भी कम होता है कंपनी के एफिसेंसी बढ़ती है तो यह कंपनी इसके पी रेसे भी अस्पर इंडस्ट्री एवरेज यास बदा सकता है तो हम एक नया फिगर फिर सेक्स पर कर सकते हैं इस रेंच में अगर मुल्टीप्लाइब करेंगे यह दूनों को तो यह नंबर तो मेंको लगता है एक से दो साल के अंदर डियाच वन इस प्राइज या अंदर कहीं ट्रेड हो होना चाहिए तो अगर आपको लगता है यह सही है तो आ यह दो रहा है बट यह मेरी परसनल ओपीनियन है अगर आपको बाइलेना हो तो आप अपनी कुछ रिसर्च करें थोड़ी सी लेने से पहले और ध्यान रखें मार्केट में थोड़ी रिस होती है लेक मार्केट रिस होता है वो सब्सक्राइब तो अपने फैनल से अड़ में बताऊंगा तो वो वीडियो आप जरूर देखें ऐसी वीडियो को देखते रहने के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को बेल आइकन को दबाद है ताकि आपको को यह भी वीडियो आपसे मिस्ट ना हो जाए ठीक है थैंक थैंक यूपर वाचिक मैं वीडि